तो बच्चों लास्ट क्लास में मैंने आपको एक ही क्वेश्चन कराया और बड़ी जल्दी चला गया, कुछ काम था, लेकिन आज थोड़ी लंबी क्लास है, खींचेंगे, ठीक है। और इसको देखो, आज बहुत जबरदस्त टॉपिक कराने जा रहा हूं मैं, ठीक है। तो देखो, मतलब टॉपिक तो वही चल रहा है, बस अब क्या है, सेम केस शुरू करेंगे। तो हमने क्या पढ़ा था भाई कि अगर हमारे सामने क्या आ जाए भाई, अगर हमारे सामने टेन आ जाए या कुछ और आ जाए तो हमें सबसे पहले कॉस तक पहुंचना होगा। लेकिन अगर पहले से ही कॉस दिया हो तो भाई हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें पहले से कॉस तो दिया नहीं है, हमें टेन दिया हुआ है। शायद मैंने ये क्वेश्चन करा दिया था आप लोगों को, जहां तक मुझे याद है, है ना। चलो मैं दूसरा कर लेता हूँ क्वेश्चन, कोई बात नहीं, क्वेश्चन चेंज कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन ले लेते हैं ये, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, क्वेश्चन ले लेता हूं मैं टेंथ, ठीक है। थोड़ा सा डिफरेंट है और थोड़ा टफ भी है, थोड़ा टफ भी है। तो साइन x बराबर वन बाय फोर, ठीक है, और x lies in second quadrant, x lies in second quadrant. प्यारे बच्चों, मुझे ये क्वेश्चन इसलिए फेवरेट लगता है क्योंकि इसमें ट्रिग्नोमेट्री के सारे फॉर्मूलों को तोड़ मरोड़ कर यहां तक पहुंचाया गया है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखिए, साइन x है, हाँ, तो हमारे लिए पहली शर्त क्या है, हमारे लिए पहली शर्त यह है कि आप किसी भी हाल में कैसे भी करके कॉस तक पहुंच जाओ। तो बस भाई हमें तो भाई हमें रास्ता देखना है, बस हमें रास्ता अपना देखना है और बनाना है, दो काम करने हैं। एक बार हमने रास्ता देख लिया कि भाई कॉस तक रास्ता देखने का ये है, अब उस रास्ते को बनाते चलो, कॉस तक पहुंच जाओ। कॉस तक पहुंच गए तो दुनिया आपकी मुट्ठी में, ठीक है जी। चलिए तो हम कॉस तक पहुंचते हैं। तो भाई साइन का रिलेशन कॉस के साथ कैसा होता है, कुछ इस प्रकार का। We know that कि sine square x plus cos square x is equal to one. और अगर हम कॉस एक्स की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो साइन वाली पार्टी को वहां ले जाओ और इसका स्क्वायर यहां आके रूट बन जाएगा, वन माइनस वन बाय फोर का स्क्वायर, वन माइनस वन का स्क्वायर वन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। सॉल्व कीजिएगा बच्चों, सोलह एकम सोलह माइनस एक, पंद्रह बटा सोलह, बाहर निकालोगे प्लस माइनस पंद्रह रूट बटा सोलह का क्या होगा चार, तो वैल्यू क्या आई कॉस एक्स। अब जल्दी से बताओ एक्स कौन से क्वाड्रेंट में है, सेकंड। तो बस जल्दी से ये भी बात क्लियर हो चुकी है कि सेकंड क्वाड्रेंट में हमारे कॉस भाई साहब की वैल्यू नेगेटिव होती है, और यहां पे लिखेंगे x lies in, x lies in second quadrant. सही बात है। चलो कॉस तक का काम हो गया ना। सो now, सो नाउ हाँ जी, x lies in second quadrant, second quadrant. तो प्यारे बच्चों सेकंड क्वाड्रेंट के बारे में मुझे आप एक बात बताइए कि क्या सेकंड क्वाड्रेंट ऐसा होता है? देखिए ऐसा, हाँ जी, 90 से 180 के बीच में, यही होता है ना सेकंड क्वाड्रेंट। तो क्या मैं लिख सकता हूं पाई बाय टू से x और x से पाई के बीच में? सही बात है बच्चे। अच्छा अब क्या करना है, जब ऐसी बात हो गई है तो ऐसी सिचुएशन में हम लोग क्या करेंगे, ऐसी सिचुएशन में हम लोग क्या करेंगे भाई कि यहाँ पर हम लोग x तक, x हमारे पास है, पहुँचना कहाँ तक है, पहुँचना हमें x बाय टू तक, क्योंकि हमें तो इसका आंसर निकालना है, सही बात है। तो जब हमें इसका आंसर निकालना है तो x बाय टू तक पहुँचना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे, आप लिखेंगे डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय टू, और सबको टू से डिवाइड कर दो। इसको टू से डिवाइड करोगे फोर बनेगा, ये x बाय टू बनेगा, ये पाई बाय टू। तो देखो पाई बाय फोर क्या होता है, फोर्टी फाइव, ठीक है। पाई बाय टू क्या होता है, नाइनटी। तो नाइनटी से फोर्टी फाइव कहाँ होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट। और शायद मैंने आपको ये भी बताया है कि जब भी हम किसी क्वाड्रेंट के एंगलों का हाफ करते हैं तो वो शिफ्ट होके एक क्वाड्रेंट पीछे चला जाता है। ये हमने लास्ट क्लास में बात की थी कि जब भी हम किसी क्वाड्रेंट के क्या भाई एंगलों का हाफ करते हैं तो वो तुरंत शिफ्ट होके कहाँ चला जाता है, एक क्वाड्रेंट पीछे चला जाता है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे so x by two lies in कहाँ पर, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। क्यों? क्योंकि सेकंड से पीछे खिसकेंगे तो कहाँ जाएँगे, फर्स्ट में जाएँगे। So now so now cos x is equal to, हाँ बच्चों हाफ एंगल फॉर्मूला जल्दी से बता दो फटाफट, क्या बनेगा, two cos square x minus one, सही बात है। चलिए cos x की वैल्यू बताइए मेरे को कितनी है। Cos x की वैल्यू है माइनस का रूट पंद्रह बटा चार, two cos square x minus one, minus का वन इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस का वन, ठीक है। Two cos square x solve कीजिए, चार माइनस रूट पंद्रह बटा चार, ये दो यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड करेगा, कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है, cos square x, four minus root पंद्रह बटा चार दूनी आठ, स्क्वायर इधर आके क्या बन जाएगा, रूट, तो ये आ जाएगा क्या बच्चों, sorry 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 बच्चों एक गलती कर दी मैंने, हाफ एंगल फॉर्मूला लगेगा ना, तो एक्स बाय टू बनेगा यहाँ पे, ठीक है। ये क्या बनेगा, एक्स बाय टू, क्या बनेगा, एक्स बाय टू, तो यहाँ पे क्या बनेगा, एक्स बाय टू, ठीक है। तो क्या हुआ, स्क्वायर को उठा के इधर ले आए। अब आपको तो अच्छे से पता है बच्चों, आपको बिल्कुल अच्छे से पता है कि ये प्लस माइनस का केस बनता है। किसका केस बनता है, प्लस माइनस का केस। लेकिन प्यारे बच्चों एक्स बाय टू तो कौन से क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो सबकी वैल्यू क्या होती है, पॉजिटिव। तो बस आप यहां पर ये पॉजिटिव वाली वैल्यू उठा लेंगे, रूट आठ को बाहर निकालने की जरूरत नहीं है। यहां पे लिखेंगे x by two lies in first quadrant, ठीक है। चलिए नाउ अब क्या निकालना है, साइन एक्स बाय टू। तो फिर से वही वाली बात भाई, कॉस एक्स बाय टू किसके बराबर है, one minus two sine square x by two. ये माइनस वाली पार्टी उठा के यहां पे ले आओ, ये प्लस वाली पार्टी उठा के वहां पे ले जाओ, ये प्लस वाली पार्टी उठा के यहाँ पे ले जाओ, वन माइनस, हाँ जी, कॉस एक्स की वैल्यू कितनी है, माइनस का रूट पंद्रह बटा चार, माइनस का रूट पंद्रह बटा चार, तो माइनस माइनस प्लस का रूट पंद्रह बटा चार, सॉल्व कीजिएगा, चार प्लस में रूट पंद्रह बटा चार, ये दो इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके क्या करेगा, जल्दी बोलो, इधर आके क्या करेगा, डिवाइड, और ये बन गया साइन एक्स चार प्लस में रूट पंद्रह बटा आठ, और इसका स्क्वायर यहां पर आके रूट बन जाएगा, खुलेगा साइन प्लस माइनस रूट चार प्लस रूट पंद्रह बटा आठ, और आपको अच्छे से पता है हमें वैल्यू कौन सी वाली लेनी है, हमें वैल्यू कौन सी वाली लेनी है बच्चों, प्लस वाली लेनी है। अरे क्या कर रहा हूं यार मैं ये, ठीक है, तो वैल्यू हमें कौन सी वाली लेनी है, प्लस वाली। रीजन क्योंकि बच्चों हमें फर्स्ट क्वाड्रेंट में दिया गया है कौन, x by two, because x by two lies in first quadrant, ठीक है, फर्स्ट क्वाड्रेंट, ठीक है। तो देखो साइन एक्स बाई टू आ गया, कॉस एक्स बाई टू आ गया, दोनों चीजें आ गई हमारे पास। अब क्या निकालना है, टेन एक्स बाई टू। तो जल्दी से नोट करो, जल्दी से इसको नोट करो फटाफट, वीडियो पॉज करो और नोट करो इसे, ठीक है। तो नोट कर लिया होगा आपने यहां तक, ठीक है। देखो ये मैं ये वाला हिस्सा मिटा रहा हूं बस। हम्म, अब क्या निकालना हमें, tan x by two. Now tan x by two क्या होता है जल्दी बताओ, sine x by two cos x by two, यही होता है ना। अच्छा साइन एक्स बाई टू की वैल्यू क्या है, चार प्लस में रूट पंद्रह और रूट आठ, अरे लिख सकते हैं ना ऐसे, इनका रूट अलग अलग कर सकते हैं। इस तरह कॉस एक्स बाई टू का चार माइनस रूट पंद्रह बटा रूट आठ कर सकते हैं रूट अलग अलग, तो रूट आठ से रूट आठ कट गया, चार प्लस में रूट पंद्रह, चार माइनस में रूट पंद्रह, ये आपका आ गया टेन एक्स बाय टू, और यही आपका आंसर है। चाहो तो रैशनलाइज करो, चाहो तो मत करो, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। तो जल्दी से फटाफट वीडियो पॉज करके नोट कर दीजिए, ठीक है। तो बच्चों उम्मीद करता हूं आपने वीडियो पॉज करके ये नोट कर लिया होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। तो अब अगर मैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो इसका क्वेश्चन नंबर नाइन और एट, एट आप कर सकते हैं। नाइन में देखिए पहले से ही कॉस एक्स दिया हुआ है, नाइन्थ क्वेश्चन में आपको पहले से ही कॉस एक्स दिया हुआ है, तब तो टेंशन ही खत्म, सीधा हम लोग फॉर्मूला लगाएंगे और आंसर निकाल लेंगे, कोई दिक्कत? चलिए ये खत्म हो गया। अच्छा अब देखो क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर 29, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है बच्चों, प्यारा क्या अति सुंदर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, ठीक है। चलो ये मिटा रहा हूं बच्चों मैं सारा।
अगली क्लास में मैं आपका नया चैप्टर शुरू करूंगा, सेट्स, ठीक है। और बड़ा प्यारा चैप्टर है, बहुत इजी चैप्टर है, ठीक है, कुछ ही टाइम में खत्म हो जाएगा, ठीक है। लेकिन उसके न्यूमेरिकल बड़े इंटरेस्टिंग है, आपको करने में बहुत ही ज्यादा मजा और इंटरेस्ट आएगा। तो एग्जाम्पल नंबर 29 लिखेंगे इसके आगे, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, बहुत ज्यादा 6 नंबर पे कई बार, ठीक है, आया है। इसी के टाइप का एक क्वेश्चन और है एमएल अग्रवाल में, वो मैं आपको जब एमएल अग्रवाल के क्वेश्चंस करवाऊंगा तब बताऊंगा। फिलहाल ये देखिए, cos square x plus cos square x plus pi by three plus cos square x minus pi by three बराबर तीन बटा दो। चलो शुरू करें। अब इस क्वेश्चन को अगर मैं डायरेक्ट शुरू करा दूंगा ना आपको, तो पूरी कॉपी को घूरते रहोगे और मेरे वीडियो को बार बार घूरते रहोगे और कुछ पल्ले पड़ने वाला है नहीं। कुछ बच्चों को आ जाए तो बहुत अच्छी बात, लेकिन कुछ बच्चों को बिल्कुल भी नहीं आएगा। लेकिन हम ऐसा काम नहीं करेंगे। हम क्या काम करने जाएंगे, हम ऐसा काम करेंगे कि अगर एक दूध पीता बच्चा भी इस क्वेश्चन को देख ले तो चुटकियों में हल कर दे। मतलब मैं हर क्वेश्चन को नर्सरी लेवल पे लेकर चलूंगा कि बिल्कुल जीरो से सीखना है और ऐसा सीखना है कि हीरो बन जाना है, ठीक है जी। तो चलिए सीखते हैं। अब मुझे एक बात बताओ, कॉस स्क्वायर एक्स अगर आप देखते हो तो आपके माइंड में दो बातें आती हैं, दो बातें दिमाग में आती हैं। क्या? एक तो identity, sine square x plus cos square x is equal to one, लेकिन वहां पे यहां पर अभी इसका काम है नहीं। पता कैसे चलेगा? तो देखो बताता हूं अभी कैसे पता चलेगा। ठीक, देखो पहला फॉर्मूला क्या घूम रहा है, sine square x plus cos square x is equal to one, यही घूम रहा है। लेकिन अगर बच्चों मैं कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू निकालूंगा तो ये तो one minus sine square x हो जाएगा। अगर मैं कॉस स्क्वायर एक्स की वैल्यू निकालूंगा तो ये तो ये बन जाएगा, हाँ कि ना। और बच्चों जब ये ये बन जाएगा तो भाई यहां पे तो ये मेरे को कुछ cos A plus cos B जैसा बनता हुआ नजर आ रहा है कि हाँ भाई मैं इसको बना सकता हूं, तो फिर मैं इस फॉर्मूले का यूज क्यों करूं? नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि मेरे को तो ऐसा फॉर्मूला बनाना है। तो चलिए नेक्स्ट, अब क्या है, हाँ जी, अब मैं जानता हूं कि एक cos 2x का फॉर्मूला होता है, और क्या होता है फॉर्मूला? उसका फॉर्मूला होता है two cos square x minus one. इस फॉर्मूले में भी cos square x आता है कि नहीं आता है? भाई हमें तो cos square x से मतलब है, तो हमने cos 2x उठाया, और cos 2x किसके बराबर होता है? 2 cos square x। भाई माइनस का वन इधर आके क्या बनेगा? प्लस का वन, सही बात है।
लेकिन मुझे मतलब किससे है? मुझे मतलब तो सिर्फ कॉस स्क्वायर एक्स से है, तो ये जो टू मल्टीप्लाई कर रहा उसे भी यहाँ पे ले आओ, डिवाइड हो गया। तो क्या मैं कॉस स्क्वायर एक्स की जगह पर ये लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? लिख सकता हूं ना, बिल्कुल। क्यों? क्योंकि कॉस टू एक्स का फॉर्मूला होता है two cos square minus one, minus one इधर आके प्लस टू यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड। तो हम यहां लिखेंगे now left hand side we know that, हम जानते हैं कि cos square x is equal to one plus cos two x upon two, ऐसे लिख सकते हैं। अरे आगे पीछे लिख लो, उससे कोई फर्क थोड़ी पड़ता, ठीक है। तो ये हम जानते हैं, तो बस बात खत्म। जब हम जानते हैं तो भाई हम काम करेंगे। कॉस स्क्वायर एक्स की जगह पे क्या रखेंगे, one plus cos two x upon two. अरे अगर गौर से देखो तो ये भी तो कॉस स्क्वायर पूरा का पूरा एक्स, हाँ कि ना? ध्यान से देखो, हाँ जी, कॉस स्क्वायर पूरा का पूरा एक सिंगल यूनिट एक्स, तो इस पे भी लग जाएगा फॉर्मूला। क्या लगेगा formula? One plus cos two x की जगह पे पूरा का पूरा आ जाएगा, सही बात है, अपॉन में टू प्लस इसके लिए भी same one plus cos two x की जगह पे पूरा का पूरा अपॉन में टू, सही बात है। नीचे से एलसीएम तीनों के लिए क्या आ गया, same two, one plus cos two x, one plus cos two अंदर multiply two x plus two pi by three, one plus cos two x minus two pi by three, ठीक है। चलो अब देखो one plus one plus one कितना होता है, जल्दी बता दो, थ्री। तो बच्चों मुझे थ्री बाय टू चाहिए था, थ्री मिल गया, टू मिल गया, इसका मतलब कॉस वाली सारी बिरादरी अपने आप कटेगी, ठीक है। कैसे कटेगी देखते चलो। हाँ जी, तो अब ध्यान से देखना, क्या ये आपको cos A plus cos B जैसा लग रहा है, हाँ कि ना? बी कैसे, यहां प्लस वाली पार्टी या माइनस वाली, तो cos A plus cos B क्या होता है, cos A plus cos B, तो cos A plus cos B की का फॉर्मूला होता है two cos A A plus B upon two cos A minus minus B upon two, यही होता है ना फॉर्मूला। चलो, और अपॉन में पूरे के क्या चल रहा है, टू। इस बात को भूल मत जाना, बहुत मोस्टली बच्चे मैंने देखा भूल जाते हैं। तीन प्लस में cos two x plus two cos, हाँ जी, इससे ये कट गया, दो और दो चार एक्स बटा दो, फिर कॉस अंदर सॉल्व करोगे तो क्या बनेगा, two x plus two pi by three minus two x और minus minus plus two pi by three upon में टू, और इसके नीचे भी टू, ठीक है भाई।
ठीक है, ठीक। तो अब ये क्या बनेगा, हाँ जी, three three plus cos two x plus, हाँ भाई इस टू से ये वाला टू कटेगा क्या, टू, तो क्या बन गया टू कॉस टू एक्स, ठीक है। अच्छा, और इस वाले में क्या होगा, टू एक्स से टू एक्स कटेगा, two pi by three plus two pi by three, तो क्या बन जाएगा cos four pi by three, ठीक है, और अपॉन में टू, और इसके नीचे भी टू, तो three plus cos two x plus two cos two x, हाँ जी ये आपको पता ही है, नीचे खिसक के आ जाएगा, दिखा रखा है मैंने आपको, तो तीन गुने में दो बटे में दो, भाई दो से कट जाएगा, दो आ गया, तो क्या बनाइए three plus cos two x plus two cos two x two pi by three upon two. अब देखो, हाँ जी, ओहो एक minute, cos four pi three into two, अब कटेगा टू, यहां आएगा cos two pi by three, ठीक है। अच्छा अब क्या करना है, थ्री प्लस में cos two x plus two cos two x, हाँ जी जल्दी से बता दो, cos two pi by three separate होगा और सेपरेट होके क्या बनेगा, pi minus pi by three, हाँ कि ना, ठीक है। अब क्या बनेगा, three plus cos two x plus two cos two x, हाँ जी, अरे यार ये क्या हो रहा है, cos pi minus pi by three, हाँ जी, तो क्या बनेगा cos pi minus pi by three, तो कौन सा क्वाड्रेंट होता है बच्चों, सेकंड, और सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस की वैल्यू कैसी होती है, नेगेटिव, लेकिन पाई है तो चेंज नहीं होगा, cos pi by three upon में टू, और ये क्या आएगा, थ्री प्लस में cos two x plus minus minus two cos two x into, हाँ भाई कॉस पाई बाय थ्री मतलब होता है कॉस सिक्सटी, और कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है वन बाय टू अपॉन में टू, टू से टू कट गया, कॉस टू एक्स से कॉस टू एक्स कट गया, थ्री बाय टू आंसर। यही प्रूफ करना था, यही प्रूफ करना था या नहीं करना था बच्चों? मेरे को लग रहा है थोड़ा कट रहा है ये, है ना। एक काम करो, देखो, दिखा, दिख रहा है, अब दिख रहा है सबको? ठीक है, तो ये देख लो, एक बार फिर से समझाता हूं। ठीक है, three cos two x, two cos two x, cos, हाँ भाई टू पाई बाय थ्री को क्या मैं लिख सकता हूं pi minus pi by three? बिल्कुल लिख सकता हूं। अब cos pi minus pi by three क्या होता है? सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में cos की वैल्यू नेगेटिव, पाई है तो चेंज नहीं होगा, cos pi by three. हाँ जी, three cos two x minus, क्यों माइनस, माइनस क्यों आया? Plus minus minus, two cos two x, और cos pi by three का मतलब होता है cos sixty, और cos sixty का मतलब वन बाय टू, टू से टू कट गया, cos two x से cos two x cut गया, बचा क्या थ्री बाय टू। तो जल्दी से नोट करो और कोई डाउट हो तो मुझे बताना, नोट करो जल्दी। तो चलिए बच्चों अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा, एक नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एग्जाम्पल नंबर कौन सा है? एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी फाइव, ये देखते हैं, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, देखो, if sin x is equal to three by five comma cos y is equal to minus twelve by thirteen. कह रहा अगर sin x की वैल्यू थ्री बाय फाइव है और cos y की value minus twelve by thirteen है, and x and y and x and y both lies in second quadrant, दोनों सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहे हैं, दोनों सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहे हैं, तो बताओ sine sine x plus y की वैल्यू क्या होगी? किसकी वैल्यू पूछी उन्होंने? साइन x plus Y की वैल्यू क्या होगी? तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है यार ये तो। नाउ भाई साइन x plus Y की वैल्यू अगर आप ओपन करते हो तो sine x cos y plus cos x sine y, ये बनता है कि नहीं बनता है? जल्दी बता दो। अगर मैं साइन x plus Y की वैल्यू को ओपन कर दूं, फॉर्मूले को ओपन कर दूं, तो मेरे सामने तो भाई sine x cos y plus cos x sine y आएगा, आएगा कि नहीं? अब एक बात देखो, आपके पास साइन x की वैल्यू है, है कि नहीं? आपके पास cos y की वैल्यू भी है, है कि नहीं? निकालना क्या रह गया? cos x। निकालना क्या रह गया? Sine y। मुझे नहीं लगता इसमें कोई हमने बहुत बड़ा तीर मारा है। हाँ जी, अरे यार साइन x से क्या निकालना है? cos x निकालना है, तो बस बस काम खत्म। We know that, we know that. क्या जानते हैं भैया हम? Sine square x plus cos square x is equal to one. क्या मेरे सभी बच्चे cos x की वैल्यू निकाल लेंगे? जल्दी बता दो। One minus sine square x और इसके ऊपर का स्क्वायर आके यहां पर रूट, साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू तीन बटा पांच का स्क्वायर, वन माइनस तीन का स्क्वायर नौ, पांच का पच्चीस बटा एक, पच्चीस माइनस नौ बटा पच्चीस। सॉल्व करेंगे सोलह बटा पच्चीस, बाहर निकालेंगे प्लस माइनस चार बटा पांच, कॉस एक्स। क्वाड्रेंट कौन सा है? सेकंड। सेकंड में कॉस एक्स की वैल्यू माइनस चार बटा पांच, पता ही है, यहां पे लिख देना रीजन, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद क्या करना है आपको, रीजन लिख दिया आपने। इसके बाद आपको करना है, हाँ जी कॉस एक्स भी निकल चुका, अब साइन वाई निकालना है। Now again we know that, क्या जानते हो भाई, अरे sine square y plus cos square y भी तो वन ही होगा, है भाई। अब साइन की वैल्यू निकाल लो यहां से, तो one minus cos square y और इसके ऊपर का स्क्वायर इधर आके रूट, वन माइनस कॉस की वैल्यू माइनस बारह बटा तेरह का स्क्वायर, ठीक है। वन माइनस, हाँ जी बारह का एक सौ चौवालीस, तेरह का एक सौ उनहत्तर, सॉल्व करेंगे one sixty nine minus one fifty forty four, one sixty nine, solve कीजिए पच्चीस बटा वन सिक्सटी नाइन, ओपन करेंगे प्लस माइनस पांच बटा तेरह, हाँ कि ना, अरे यही होता है स्क्वायर रूट। हाँ जी साइन की वैल्यू, वाई भी कौन से क्वाड्रेंट में, सेकंड, और भाई साइन वाई सेकंड क्वाड्रेंट में कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। ये बात आपको यहां पर लिखनी होगी, ये बात यहां पर आपको लिखनी होगी, ठीक है। अब भाई जल्दी से बता दो किसकी वैल्यू चाहिए थी, साइन एक्स प्लस वाई की वैल्यू चाहिए थी, और साइन एक्स प्लस वाई को हम क्या लिख सकते हैं, sine x cos y plus cos x sine y. अब मुझे नहीं लगता कि कुछ खास कराने की जरूरत है। हाँ भाई साइन एक्स की वैल्यू कितनी दी हुई है, तीन बटा पांच, कॉस वाई की वैल्यू कितनी दी हुई है, कॉस वाई की वैल्यू दी हुई है माइनस का बारह बटा तेरह प्लस, हाँ जी कॉस एक्स की वैल्यू कितनी है, माइनस का चार बटा पांच, और साइन वाई की वैल्यू कितनी है, पांच बटा तेरह, कितनी है, पांच बटा तेरह। बस बात खत्म, करते हैं शुरू। माइनस का बारह तीन छत्तीस, तेरह पंजे पैंसठ, माइनस माइनस प्लस पांच चौक के बीस, तेरह पंजे पैंसठ, हाँ भाई छत्तीस और बीस माइनस का छप्पन बटा पैंसठ, आंसर इज दिस. खत्म कहानी। इतना सा करना बच्चों, है कुछ इसमें, बता दो जल्दी से, कुछ भी है इसमें, देख लो कितना नकली सा क्वेश्चन है तुम्हारे लिए, सरल सा क्वेश्चन है कि नहीं। Minus fifty six by sixty five, तो इतना नकली सा क्वेश्चन था बच्चों, और आपको ये बिल्कुल बेवकूफों वाला क्वेश्चन दिया गया है, कोई खास क्वेश्चन है नहीं, टेंथ क्लास में भी कर सकते थे इस क्वेश्चन को हम, सही बात है। और शायद आर डी शर्मा में है भी ये क्वेश्चन, जहां तक मुझे याद है, ठीक है। तो नोट कीजिए इसको वीडियो पॉज करके, फिर मैं आपको पहले चार फॉर्मूले करा रहा हूं, पहले वो फॉर्मूले सीखो, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। अभी हमें अब दस फॉर्मूले और सीखने हैं, बस मात्र दस, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, पहले वो चार फॉर्मूले सीखते हैं ताकि हम और भी न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकें, ठीक है। तो चलिए पहले मैं आपको चार फॉर्मूले लिखवा रहा हूं। पहले तो आपको मैं वही फॉर्मूला लिखवा रहा हूं जो आप पहले पढ़ चुके हो, कुछ नया नहीं करवा रहा हूं। पहले देखना, ध्यान से देखना क्यों करवाया जा रहा है ऐसा। हाँ जी, sine A plus sine B क्या बनता है जल्दी बता दो। Two sine A plus B upon two cos A minus B upon two, यही है ना बच्चों। अच्छा, अगला sine A minus sine B क्या बनता है, two cos A plus B upon two और sine A minus B upon two, यही बनता है ना। अच्छा, अगला है cos A plus cos B क्या है, two sine sorry sorry two cos A plus B upon two cos A minus B upon two. लेकिन अगर बात आती है cos A minus cos B तो ये बनता है माइनस का two sine A plus B upon two, ठीक है, और ये sine A minus B upon two, ये बनता है फॉर्मूला। तो ये फॉर्मूला क्या है, ये फॉर्मूला है एडिशन सब्ट्रैक्शन को मल्टीपल में चेंज करने वाला। लेकिन अब क्या होने जा रहा है, अब जरा देखना, अब हम क्या करेंगे। अब की बार आपको क्वेश्चन में पता क्या दिया गया होगा, मतलब अब की बार जो आपका फॉर्मूला है थोड़ा चेंज होने जा रहा है, और फॉर्मूला में फॉर्मूले में क्या चेंज होने जा रहा है वो मैं आपको बताता हूं फटाफट, ठीक है। देखिए फॉर्मूले में क्या चेंज आया। हम्म, हाँ जी, तो देखो अब तक क्या था, a plus B upon two, a minus B upon two, ठीक है। अब आपको पता करना क्या है, एक सिंपल सा काम करना है, छोटा सा। ये देखो करना क्या है, आप ये मान के चलो कि आपका a plus B upon two x के बराबर है, और आप ये मान के चलो आपका a minus B upon two बराबर किसके है, y के है। किसके बराबर है, y के। पता कुछ बच्चे क्या कहते सोचते हैं कि ये फॉर्मूला ना अलग है। कुछ बच्चों के दिमाग में ये चलता है कि जो अभी मैं फॉर्मूला आपको कराने वाला हूं वो फॉर्मूले अलग हैं। अरे अलग नहीं है, बस उसका थोड़ा सा रूप चेंज कर दिया, उसकी फॉर्म चेंज कर दिया है, तो बच्चों को लग रहा है फॉर्मूला अलग है। अरे नहीं है फॉर्मूला अलग, बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। मैंने आपको क्या बोला, जो आपको समझा रहा हूं बस वो समझो कि बच्चों a plus B upon two को मान के चलो x, ठीक है, a minus B upon two को मान के चलो y, मान लिया। अच्छा, अब मान लिया होगा तो आपने एक बात देख लो, ठीक है, अभी हम लोग फॉर्मूले में कहां से कहां जा रहे हैं, इस तरफ से इस तरफ जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन अब हम लोग किस तरफ से किस तरफ जाएंगे, अब हम लोग इस तरफ से वापस इस तरफ आएंगे, ठीक है। कैसे, देखो अगर मान लो आपको लिखा हुआ है टू साइन, इसको क्या मान चुका हूं मैं, x, और ये ये क्या है? कॉस, हाँ भाई इसको क्या मान चुका हूं मैं, वाई। मान लो आपके सामने ये आ जाता है two sine x cos y. अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये तो फॉर्मूला बन गया साइन टू एक्स का। कुछ बच्चे ये बोलेंगे अरे भाई ये फॉर्मूला नहीं बनेगा ऐसे, क्यों? साइन टू एक्स का फॉर्मूला जो होता है वो होता है two sine x cos x, मतलब दोनों का एंगल सेम होना चाहिए। लेकिन बच्चों क्या यहां पे दोनों का एंगल सेम है? नहीं है, तो ये फॉर्मूला नहीं बनेगा। तो पता है क्या, अगर इस इसको इसकी नजर से देखो तो क्या बिल्कुल सेम लग रहा है? देखो टू टू साइन साइन, इस पूरे को तो अभी अभी क्या बोला मैंने, एक्स, कॉस कॉस, इस पूरे को अभी अभी मैंने क्या बोला, वाई वाई। तो देखो बिल्कुल ये चीज इसके जैसी लग रही है। तो जब ये चीज इसके जैसी लग रही है तो क्या यहाँ पे आंसर भी इसके जैसा नहीं होगा? डेफिनेटली होगा। तो आंसर क्या बनेगा, साइन, ठीक है, साइन, ठीक है, sine x plus y, sine x plus y plus sine x minus y. Formula ये बनेगा। फॉर्मूला क्या बनेगा, साइन, ठीक है, क्या बनेगा formula, sine x plus y plus sine x minus y. मतलब क्या, जब साइन आगे कॉस पीछे, तो साइन में पहले प्लस फिर प्लस साइन का दोनों माइनस, यानी दोनों साइन की रहेंगी, sine A plus sine B जैसा, ठीक है। अगर लिखा होता है two cos x sine y, sine y, ठीक है, एक मिनट बच्चों, तो शुरू करते हैं बच्चों, ठीक है। हाँ भाई, अब क्या है, कॉस आगे साइन पीछे, कॉस आगे साइन पीछे, तो क्या बनेगा, फॉर्मूला यही रहेगा, ठीक है। देखो कॉस आगे साइन पीछे, तो बस क्या हो जाएगा, sine A minus sine B, तो sine A plus B minus यानी साइन एक्स माइनस वाई। कोई दिक्कत? सेम चीज है बच्चों। अब देखो, अब आ जाता है मान लो two cos x cos y, दोनों कॉस के आगे, दोनों कॉस के जब आ जाएंगे तो क्या बनेगा, cos A plus cos B, तो यहां पे लिखो cos x plus y plus cos x minus y, ठीक है। लेकिन अगर मान लो आ जाता है two sine x sine y, आप कहोगे कि सर फॉर्मूला गलत लिख दिया, यहां पे माइनस आएगा, यहां पे माइनस आएगा, ठीक है। चलो भाई ठीक है, मैं मानता हूं माइनस आएगा। चलो अगर यहां पे आता है माइनस का two sine x sine y, तो आप इसको कैसे लिखोगे, आप इसको लिखोगे cos x plus y minus cos x minus y. लेकिन अगर मान लो बच्चों, फॉर एग्जाम्पल मान लो यहां पे माइनस की टू की जगह प्लस का टू है, तो फिर क्या है, फिर क्या करोगे ऐसी सिचुएशन में, क्या करोगे, क्या बोलोगे, क्वेश्चन गलत है? तो क्वेश्चन तो एक परसेंट भी गलत नहीं है। हम्म, क्या बोलोगे, प्रिंट मिस्टेक है? तो भाई प्रिंट भी एक परसेंट मिस्टेक नहीं है। वहां पर आपको इस मिस्टेक को सुधारना है, मतलब उन, उन्होंने आपको सोचने के लिए दिया गया है क्वेश्चन कि प्यारे बच्चों आप सोचिए कि क्या हो सकता है। तो कुछ नहीं सोचना, छठी से यही चीज सोचते आ रहे हैं क्या कि अरे अगर इस माइनस को मैं उठा के उस तरफ ले जाऊंगा तो ये कुछ देखने में ऐसा नहीं बन जाएगा, जल्दी बताओ। अगर मैं यहाँ के माइनस को उठा के यहाँ ले जाऊँगा तो ये चीज हो जाएगी कि हाँ भाई माइनस वाली चीज हो जाएगी प्लस में और प्लस वाली चीज हो जाएगी माइनस में। तो बच्चों ध्यान रखना, two sine x sine y किसके बराबर होता है? ये बराबर होता है cos x minus y minus cos x plus y, ठीक है। और अगर आप ये नहीं कर सकते याद तो आप याद यही रखिए, बस अगर यहाँ पे माइनस नहीं है तो इसके आगे माइनस लगा देना, और अगर यहाँ पे माइनस है तब तो बात खत्म हो गई, ठीक है। जैसे भी याद करना चाहो, जैसा आपका मेथड अच्छा लगता है उस मेथड से कर लो, लेकिन बच्चों अच्छे से कर लो, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को, ये फॉर्मूला मैं आपको पहले से ही पढ़ा चुका था, अब आपको ये पढ़ना है। तो फटाफट इस फॉर्मूले को नोट करो, फिर जल्दी से मैं एक क्वेश्चन कराता हूं आपको। नोट कीजिए, जल्दी से नोट कीजिए, ठीक है। चलिए नोट कर दिया होगा आपने, शुरू करते हैं, ठीक है। मैं आपको कराने जा रहा हूं एग्जाम्पल नंबर 26 है, कौन सा है, हम्म 26, एग्जाम्पल नंबर 26। ये देखो, इस फॉर्मूले को नहीं मिटा रहा हूं, यहीं करा दूँगा मैं, ठीक है। चलो देखो, एग्जाम्पल नंबर 26 लिखा है cos 2x cos x by two minus cos 3x cos 9x by two, proof करना है sin 5x और sin 5x by two, ये प्रूफ करना है। हाँ भाई बच्चों, ये क्वेश्चन आपके सामने है। अच्छा, अगर ये देखोगे तो साफ दिख रहा है cos A cos B, cos A cos B, लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ठीक। लेकिन cos A cos B का तो कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन हाँ 2 cos A cos B का फॉर्मूला है, है कि नहीं है, जल्दी बताओ। 2 cos x cos x sin y या cos A cos B कुछ भी बोल लो, बात एक ही है। ये फॉर्मूला है कि नहीं? बिल्कुल है। तो यानी बच्चों सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड साइड उठाएँगे पहले तो, और एक बात ध्यान रखना हमेशा, मैंने हर बार बोला आपको, बड़ा एंगल आगे छोटा एंगल पीछे, ये आपने बिल्कुल दिमाग में बाँध लो बच्चों। बड़ा एंगल, हाँ भाई 2x बड़ा होता है x बाई टू से, हाँ जी, लेकिन नाइन एक्स बाय टू बड़ा होता है थ्री एक्स से, क्यों? क्योंकि नौ एक्स बटा दो होता है साढ़े चार, ठीक है, और तीन एक्स होता है तीन ही होता है, तो नाइन एक्स बाय टू को आगे रखना और थ्री एक्स को पीछे। अच्छा, अब बच्चों मेरे को फॉर्मूला बनाने के लिए इसके आगे और इसके आगे टू चाहिए, इसके आगे और इसके आगे क्या चाहिए, टू। तो बच्चों ये काम तो मैं जबरदस्ती करूंगा ना, जब मुझे ये चीज कोई चाहिए, क्योंकि मैथ में भाई जब भी हमें कोई चीज चाहिए होती है ना तो हम जबरदस्ती करते हैं। आपको कभी भी कोई देने नहीं आएगा कि हाँ भाई कोई सेंटा क्लॉज आया, ये ले भाई पकड़ टू, ठीक है, और टू पकड़ के भाई फटाफट यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो, तो बच्चों ऐसे नहीं हो पाता है, ठीक है। तो आपको पता है यहाँ पे अपनी तरफ से एक खेल खेलना पड़ेगा, और वो खेल क्या है, टू से मल्टीप्लाई। अब ये तो आपने अपनी तरफ से जबरदस्ती काम किया ना, तो मैंने क्या बताया, जब भी हम कोई काम जबरदस्ती करते हैं तो बैलेंस करके चलते हैं। तो जब टू से मल्टीप्लाई करने हैं तो टू से डिवाइड भी करेंगे। तो चलिए इस वाले टू को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, cos two x cos x by two, ठीक है, और जब इससे मल्टीप्लाई होगा तो इससे भी होगा, क्यों? क्योंकि बाहर ब्रैकेट है, तो ये बनेगा two cos nine x by two cos three x, ठीक है। तो देखो two cos A cos B, two cos A cos B, बना कि नहीं ये वाला फॉर्मूला बन गया, लगाओ फॉर्मूला। हाँ जी, two cos x cos y, formula क्या होता है, कॉस एक्स प्लस वाई, मतलब two x plus x by two, ठीक है, plus cos x minus y, two x minus cos y, minus, ये माइनस है लेकिन यहाँ पे दोबारा ब्रैकेट खोलो, क्यों? क्योंकि अब आगे अंदर के कंटेंट तो प्लस के ही होंगे। तो two cos, two cos x cos y, तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा जल्दी बताओ, cos A plus B, A यानी एक्स प्लस वाई और plus cos x minus y, ठीक है, और पूरे के बाहर ब्रैकेट। तो वन बाय टू, हाँ जी ऐड करना जरा, दो दूनी चार और एक पांच एक्स बटा दो प्लस कॉस दो दूनी चार, चार एक्स में से एक गया तीन एक्स बटा दो माइनस कॉस, हाँ भाई नाइन और ये फिफ्टीन एक्स बाय टू और प्लस ये कितना आएगा छः, तो ये आ जाएगा कितना आ जाएगा ये सॉरी माइनस और इसको भी तो minus minus cos three x by two, ठीक है। चलो अब क्या करना है भाई, cos three x by two से cos three x by two cancel हो गया। अरे समझ में आया ये माइनस कहां से आया, इस माइनस ने इसको भी माइनस का कर दिया और इसको भी माइनस का कर दिया, ठीक है। चलो अब क्या है, अब क्या बचा, one by two cos five x by two minus cos fifteen x by two, ठीक है। लगाओ फॉर्मूला, अब तो देसी फॉर्मूला लगेगा, cos x cos A minus cos B. हाँ भाई cos A minus cos B का फॉर्मूला क्या होता है, माइनस का टू Sine A plus B upon two sine A minus B upon two, ठीक है, वन बाय टू, हाँ भाई अब तो मल्टीप्लाई में है तो टू से टू तो कट जाएगा, बचा माइनस साइन, हाँ भाई एलसीएम सेम तो पांच और पंद्रह बीस एक्स बटा दो, साइन एलसीएम सेम पंद्रह में से पांच में से पंद्रह गया माइनस का दस एक्स बटा दो। हाँ जी क्या करेंगे अब, माइनस का, अब तुम्हें पता ही है ये वाला टू खिसक के नीचे आ जाएगा, ये वाला टू खिसक के नीचे आ जाएगा, तो क्या बनेगा माइनस का साइन ट्वेंटी एक्स बटा, हाँ भाई टू खिसक के नीचे आ गया, two into two sine minus का टेन, टू खिसक के नीचे आ गया, टू इंटू टू, हाँ भाई दो दूनी चार, चार पंजे बीस, और ये कट जाएगा पांच, तो कितना आ गया माइनस का साइन फाइव एक्स, ये आ जाएगा साइन माइनस का फाइव एक्स बाई टू। अब आपको एक बात तो बहुत अच्छे से पता है कि भाई साइन माइनस थीटा क्या होता है, माइनस का साइन थीटा, याद आया, याद आया भाई, ठीक है। तो क्या बन जाएगा माइनस माइनस प्लस, और sine five x by two को आगे कर लो और साइन फाइव एक्स को पीछे, हैंस प्रूफ्ड। कोई दिक्कत? ठीक है, ये बात समझ में आई ना ये वाली? बच्चों घबराना मत, क्या क्या कर दिया मैंने, मैंने इस हिस्से में फॉर्मूला लगाया है cos x plus y plus cos x minus y। अब ये माइनस ब्रैकेट के बाहर है, तो जब इसको माइनस करेगा तो इसको भी माइनस करेगा, वहां जगह नहीं थी इसलिए मैंने नीचे लिख दिया है, ठीक है। तो जल्दी से इसे फटाफट नोट कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है, नोट कीजिए।